जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में बात करते हैं कि बिहार BPSC TRE 2.0 यानी कि जो दूसरी शिक्षक भर्ती आई है उसको लेके बहुत सारी समस्याएं हैं। कुछ बच्चों के मन में सवाल हैं कि Eligibility क्या है उसकी, क्या सीटेट या बीएड जो Appearing बच्चे हैं जिनका अभी कंप्लीट कोर्स नहीं हुआ है, क्या वो अप्लाई कर पाएंगे, दूसरे राज्य वाले कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, शिफ्ट क्या होगी। और एक ख़ास सवाल यह है कि क्या बीटेक वाले बच्चे अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। दूसरा एक और सवाल ये है कि अगर दूसरे राज्य के बच्चे जो केवल सीटेट पास हैं वो किस में आवेदन करेंगे, क्या बिहार टेट या सुपर टेट देना जरूरी है। इस तरह की बहुत सारी समस्याएं हैं। तो इस नोटिफिकेशन के माध्यम से हम डिटेल समझेंगे कि कौन बच्चे आवेदन करेंगे, कैसे आवेदन करेंगे और कौन कहाँ के लिए एलिजिबल है और कौन कहाँ के लिए एलिजिबल नहीं है। So we are going to discuss on each and every points. I hope you will definitely like this video and I hope कि ये आपके लिए बहुत सहायक होगा और हेल्पफुल होगा। So let's come to the first point जो कि है Eligibility, कि क्या दूसरे राज्य के बच्चे एलिजिबल हैं कि नहीं। बिना किसी डाउट, बिना किसी शक और शुबा के इसका सीधा सा एक जवाब है कि जी हाँ, आप एलिजिबल हैं। इसमें आवेदन के लिए मात्र एक चीज़ चाहिए, वो क्या है दोस्तों, कि आप बस भारत के नागरिक हों। सो अगर आप भारत के नागरिक हों, यहाँ पे जो कि साफ तौर पे लिखा है कि अगर आप भारत के नागरिक हो सो डेफिनेटली आप क्या है, एलिजिबल है। तो ये डिबेट ख़त्म हो गया कि क्या यूपी वाले, झारखंड वाले, आसाम वाले, कहीं के भी आप, आप आवेदन कर सकते हैं अगर आप क्या है भाई, भा-, भारत के नागरिक हो। दूसरा सवाल दोस्तों ये आता है कि सीटेट और जो बीएड में Appearing बच्चे हैं, मतलब जिनका इस बार बीएड सेकेंड ईयर हो सकता है या जो इस बार सीटेट देने वाले हैं, उन बच्चों के साथ क्या होगा। तो यहाँ पे आपको निराशा मिल सकती है क्योंकि यहाँ पे साफ तौर पे कहा गया है कि राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर आउट शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण हो, यानी कि दोस्तों सीटेट और जो भी आपका बिहार टेट है वो क्या है भाई, आपको उत्तीर्ण होना पड़ेगा। यहाँ पे Appearing वालों को मौका नहीं दिया गया है, साफ तौर पे ये चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं। इसके अलावा जब आप आवेदन में देखेंगे ना तो वहाँ पे यह है कि जो दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए हों, ये क्या है, मतलब जो पास हों केवल वही आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी निराशा होगी कि जो बच्चे पास हो केवल वही आवेदन कर पाएंगे, जिस जो बच्चे अभी सेकेंड ईयर में हैं या जो बच्चे सीटेट देना चाहते हैं वो आवेदन नहीं कर। दूसरी बात कि क्या चाहिए, सीटेट में सीटेट चाहिए या फिर, अ, बिहार टेट चाहिए, इस चीज़ को समझने के लिए आपको ये यहाँ पे समझना पड़ेगा। देखिए ये जो बिहार सरकार की भर्ती है ना, ये तीन वर्गों की भर्ती है, क्लास 6 टू 8, 9 टू 10 और 11 टू 12। तो बिहार सरकार ने इन तीनों को तीन अलग-अलग कैटेगरी में बांटा है और किसी के लिए सीटेट मांगा है तो किसी के लिए एस्टेट मांगा है। किसके लिए ज़रा देखिए, इन तीन वर्गों का नाम क्या दिया गया है। 6 टू 8 को मध्य विद्यालय वर्ग, नाइन टू टेन को माध्यमिक विद्यालय वर्ग और इलेवन टू ट्वेल्थ को उच्च माध्यमिक विद्यालय वर्ग कहा गया है। अब यहाँ पे समझिए कि किसको सीटेट पेपर टू चाहिए, किसके लिए बिहार और स्टेट चाहिए, वो यहाँ पे ज़रा ध्यान से देखिए। तो देखिए आप साफ तौर पे देख सकते हैं मध्य विद्यालय के अध्यापक, मध्य विद्यालय का मतलब कौन बच्चों, सिक्स टू एट। तो सिक्स टू एट में आवेदन करने के लिए सीटेट पेपर टू अथवा बीटेट पेपर टू, यानी कि अगर आप सीटेट पेपर टू क्वालिफाइड हैं और बिहार, अ, टेट दो पेपर टू क्वालिफाइड है तो आप सिक्स टू एट के लिए आवेदन करेंगे। बात समझ में आ गई दोस्तों। सीटेट पेपर टू वाले सिक्स टू एट के लिए आवेदन करेंगे। दूसरी बात, माध्यमिक विद्यालय के अध्यापक, विशेष विद्यालय के अध्यापक के लिए स्टेट पेपर वन चाहिए। मतलब अगर आप नाइन टू टेंथ अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपको स्टेट होना चाहिए, जो बिहार सरकार ने अभी कराया है वो आपको होना चाहिए, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि सीटेट पेपर टू को यहाँ पे मौका नहीं दिया गया है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपने केवल सीटेट पेपर टू क्वालिफाई किया है और आप नाइन टू टेंथ में आवेदन कर सकते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे आपको थोड़ी सी निराशा होना पड़ेगा, निराश होना पड़ेगा, निराशा आपको हाथ लगेगी, क्योंकि न सीटेट पेपर टू को नाइन्थ और टेंथ में मौका नहीं दिया गया। ठीक उसी तरह दोस्तों उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए स्टेट पेपर टू होना चाहिए दोस्तों। यहाँ भी सीटेट पेपर टू आपके लिए नहीं मान्य रखा गया है, तो यहाँ के लिए भी आपको क्या चाहिए, स्टेट पेपर टू चाहिए। कहाँ तक भाई, उच्च माध्यमिक विद्यालय बोले तो ग्यारह और बारह, मतलब जिसको हम पीजीटी कहते हैं। मैं आशा करता हूँ कि ये समस्याएं आपको समझ में आ गई होगी। एक बार यहाँ पे शॉर्ट में हम देख लेते हैं कि किसके लिए क्या चाहिए, ठीक है। वेरी सिंपल दोस्तों, अगर आपका सीटेट पेपर टू है, जी हाँ दोस्तों सीटेट पेपर टू, ठीक है, सीटेट पेपर टू अगर है तो आप इसको आवेदन कर सकते हैं। बाकी इन दोनों के लिए आपको क्या चाहिए, इसके लिए आपको एस्टेट चाहिए भैया, एस्टेट का पेपर वन चाहिए, इसके लिए एस्टेट का पेपर टू चाहिए। समझ में आ गई बात? चलिए बहुत अच्छा। अब आइए देख लेते हैं कि इसकी योग्यता क्या होगी। सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या बीटेक वाले आवेदन कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो जी हाँ, आप देख सकते हैं बीटेक वालों के लिए थोड़ी सी यहाँ पे राहत दी गई है। कहाँ पे, नाइन्थ टू टेंथ में राहत दी गई है। तो अगर आपने बीटेक के बाद बीएड किया है और आप स्टेट पेपर वन क्वालिफाइड हैं तो डेफिनेटली आप, अ, दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखा गया है कि स्नातक स्तर पर गणित के साथ भौतिकी, इलेक्ट्रॉनिक, कंप्यूटर साइंस, रसायन विज्ञान, सांख्यिकी विषय में से कोई दो, तो मुझे लगता है कि बीटेक वाले बच्चों का दो विषय तो रहता ही है, फिजिक्स और, और मैथ रहता ही है। इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है कि दो विषय स्नातक स्तर पर हो अथवा इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें गणित की विशेषता हो। तो अगर आपने बीटेक किया है, बीटेक के कुछ आपके जो ब्रांचेस हैं जिसमें मैथ हो, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं मैथ में। ठीक उसी तरह दोस्तों अगर आपने इंजीनियरिंग में जिसमें विज्ञान की विशेषता हो, आप क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। इसमें नाइन्थ टू टेंथ में दोस्तों, जी हाँ, नाइन्थ टू टेंथ के विद्यालय में आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको क्या चाहिए, एस्टेट होना चाहिए। So this is all about the B Ed student. दोस्तों सिक्स टू एट की अगर हम बात करें, सिक्स टू एट में यहाँ पे सिर्फ इतना लिखा है कि कम से कम पचास अंकों के साथ स्नातक या स्नातकोत्तर, यानी कि कम से कम पचास परसेंट के साथ आपके पास ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे स्पेशली बीटेक मेंशन नहीं किया गया है, बट जनरली सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि आपको यहाँ पे क्या चाहिए, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए दोस्तों, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए जो कि बीटेक वालों को नहीं होता, तो इसलिए यहाँ पे स्पेशल मेंशन नहीं है। तो हम ये मानते हैं कि सिक्स टू एट में बीटेक आवेदन नहीं कर पाएंगे, तो हम यहाँ पे इस चीज़ को मानते हैं। चलिए कुछ और पॉइंट्स पे बात कर लेते हैं कि टोटल वैकेंसीज कितनी हैं। तो दोस्तों सिक्स टू एट में इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी वैकेंसी है। नाइन्थ टू टेंथ की बात करें तो अट्ठारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर वैकेंसी है और इलेवन टू ट्वेल्थ बात करें तो अठारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर वैकेंसी है। यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान देना पड़ेगा कि ये सबके लिए वैकेंसीज नहीं है, मतलब इसको कुछ कैटेगरीज वाइज डिवाइड की, जैसे कि मान लीजिए मैथ के लिए आपको कुछ पर्टिकुलर वैकेंसीज मिलेंगी जैसे पाँच हज़ार या छः हज़ार, ठीक है, हिंदी के लिए आपको कुछ मिलेंगी। ये जो टोटल वैकेंसीज है, अब इसमें आप किस में आवेदन करेंगे, मैथ और साइंस में आवेदन करेंगे, उस हिसाब से वैकेंसीज दी गई है, उसी हिसाब से कैटेगरी रिजर्वेशन भी डिवाइड किया गया है। आप कंप्लीट नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख सकते हैं। फिलहाल ये जो है मैं कंप्लीट बता रहा हूँ वो बता रहा हूँ। बाकी दोस्तों अगर आप एलिजिबल हैं तो आवेदन जरूर करिए, बहुत ही सुनहरा मौका है। बिहार सरकार को बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत बहुत साधुवाद कि उन्होंने ऐसी भर्ती निकाली जहां पे देश के सभी बच्चों को मौका दिया, ठीक है। और ख़ास तौर पे तो उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती 2018 से नहीं आई है, तो और बिहार राज्य हमारे उत्तर प्रदेश के बिल्कुल पास में रहता है, तो हम आशा करते हैं कि हमारे लिए बहुत ये फ़ायदेमंद होगा। तो दोस्तों आप आवेदन जरूर करें। अगर हम शिफ्ट की बात करें दोस्तों, शिफ्ट में भी इस बार परिवर्तन किया गया है। पहले क्या था, पिछली बार में दो दिन में शिफ्ट कराया गया था, तो खासतौर पर बच्चियों को जो दूर से जाके पेपर दे रही थी उन्हें बहुत दिक्कत हुई थी। लेकिन यहाँ पर क्या किया गया, अभी केवल एक ही शिफ्ट में आपका पेपर होगा। क्या होगा भाई, केवल एक ही शिफ्ट में पेपर होगा और एक पेपर डेढ़ सौ नंबर का होगा। कितना भाई, डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, राइट। अब डेढ़ सौ नंबर में तीस नंबर जो होंगे ना वो लैंग्वेज के हिंदी और इंग्लिश के होंगे, जिसमें तीस नंबर के, ये केवल क्वालिफाइंग है। इससे मत आप इसमें अगर नौ नंबर पा गए ना, नौ नंबर अटेम्प्ट करिएगा फिर छोड़ दीजिएगा, समझ में आ गई बात। नौ नंबर ही करना है, क्या है भाई, नौ नंबर करना है, नौ नंबर में क्वालिफाइंग है। इसका मेरिट से कोई मतलब नहीं है। मेरिट यहाँ पे 120 नंबर में डिसाइड होगा मेरिट, जिसमें 40 नंबर का आपका करंट अफेयर और जीएस रहेगा। 80 नंबर जो भी आपका सब्जेक्ट हो, जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, मैथ साइंस के लिए, सामाजिक विज्ञान के लिए, हिंदी के लिए, इंग्लिश, तो जिस सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उसमें आपका 80 नंबर यहाँ पे क्या होगा, 80 नंबर का पेपर होगा। जीएससी क्या होगा भाई, 40 नंबर का होगा। ये केवल qualifying marks है, इसमें 30 में से कम से कम आपको 90 लाना है। 30 का 30% भाई, 30 का 30% अगर आप निकालेंगे तो कितना हो गया, 9 नंबर लाना भाई, ठीक है। 9 नंबर अगर आप लाते हैं तो आप क्वालिफाइड हो गए। बाकी इसका मेरिट से मतलब नहीं है। बाकी आपका ये 120 में आप कितना लाते हैं, 120 में मैं आशा करता हूँ अगर आप यहाँ पे 40% की बात करेंगे तो 40% भी अगर आप निकालेंगे तो कम से कम 50 नंबर या 60 नंबर तो लाना ही पड़ेगा। और इस बार चूंकि बीएड को भी मौका, अगर आप 40 नंबर लाते हैं फिर आप एक्सपेक्ट करिए कम से कम तो इतना आपको लाना ही पड़ेगा दोस्तों, इतना तो आपको लाना ही पड़ेगा। और मैं एक और ख़ास बत-, बात बता दूं कि ये टॉप ट्रेंडिंग वैकेंसीज है, पूरे भारत से बच्चे आवेदन करेंगे, क्योंकि जितनी तेज़ी के साथ ये भर्ती निकालते हैं उतनी तेज़ी से एग्जाम कराते हैं, नियुक्ति पत्र बहुत ही स्मूथली कार्य करता है बीपीएससी टीचिंग के मामला में। तो बड़े आवेदन आने वाले हैं, तैयारी शुरू कर दीजिए, मेहनत शुरू कर दीजिए। मौका भी ज़्यादा नहीं मिलेगा, मैक्सिमम एक महीने का टाइम है, ये दिसंबर में ही कह रहे हैं कि पेपर कराने को, ठीक है, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। तो ये हो गई दोस्तों सब्जेक्ट की बात, और इस तरीके से हमने हर एक पॉइंट्स पे डिस्कस कर लीजिए। Eligibility, CTET Appearing नहीं अप्लाई करेंगे, बीएड Appearing नहीं अप्लाई करेंगे, दूसरे राज्य के बच्चे अप्लाई करेंगे, शिफ्ट एक होगा और बीटेक के बच्चे नाइन टू टेन में आवेदन कर सकते हैं एस स्टेट के साथ। So this is all about this notification दोस्तों। और बाकी जैसे भी कोई सूचना आती है मैं आपको बताऊंगा, भ्रामक खबरों में नहीं पढ़ना है, गलत खबरों में नहीं पढ़ना है। बाकी कोई समस्या, सुझाव, सलाह के लिए आप कमेंट बॉक्स में हमसे संपर्क कर सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी आपके कमेंट पढ़ के। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी आगामी भावी देश के अच्छे शिक्षक शिक्षिकाओं को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।